Hello Friends, Welcome to my YouTube Channel Theorem 10.5 समझते हैं इस वीडियो में There is one and only one circle passing through three given non-collinear points Theorem कहती है कि जब आपको तीन non-collinear points दे रखे हो non-collinear points वो होते हैं जो बिल्कुल एक straight line में नहीं आते हैं For example, यहाँ पे कोई दो point तो हमेशा collinear ही होंगे क्योंकि उनसे straight line बन जाती है Non-collinear तीन point होंगे तो इस तरह से होंगे यह बिल्कुल एक line में नहीं है तो इन से गुजरता हुआ सिर्फ एक और एक ही circle बन सकता है यह से यह बनाए हम ऐसे जब आपको circle बनाओगे तो तीन non-collinear points से सिर्फ एक ही circle बना सकते हैं इसके उपर इन तीनों के उपर कोई और भी circle आ जाए ऐसा possible नहीं है तो यह थिर्यों 10.5 है इसके बाद question number one देखिए exercise 10.3 से छोटा सा question है समझने के लिए important भी है draw different pairs of circles how many points does each pair have in common what is the maximum number of common points यह कहता है कि अलग-अलग pairs बनाई है circles के चलिए मैं बताता हूँ कि कैसे possible हो सकता है तीन तरह के pair बनेंगे या तो हम circle ऐसे बना सकते हैं यह मैंने pair बना दिया circles का यह हम ऐसे बना सकते हैं कि दोनों circles को बिल्कुल eight points से गुजरते हुए इस तरह से बना सकते हैं यह हम ऐसे भी बना सकते हैं इस तरह से बस इन तीन तरीके से अलग कोई चौथा तरीका नहीं है जिससे हम pair of circles बना सके अब कहता है कि how many points does each pair have in common अब इनमें कितने common points हैं यहां पर यह जो पहला pair बनाया है इनमें क्या कोई point common है यह अलग है यह अलग है इनके बीच में तो gap है तो इसमें common point कितना है जीरो इनमें common point कितना है यह एक ही जगे पर touch कर रहे न तो इनमें जो common point है वो सिर्फ एक है और थरड़ वाले में जो मैंने बनाया है इनमें common points कितने हैं यह common points दो हैं आगे और भी है what is the maximum number of common points तो maximum number of common points कितना है दो है दो से ज्यादा तो ही नहीं कभी ऐसा होगा भी नहीं कि आप कोई दो सरकल बनाए और उनमें दो से ज्यादा common point आ जाए पॉसिबल ही नहीं है तो इसका जो answer होगा maximum number of common points therefore maximum number of common points is 2 इससे ज्यादा common points नहीं हो सकते तो इस वीडियो में बस इतना है next questions के लिए मिलते हैं फिर next वीडियो में तब तक के लिए गुडबाए